हेलो एवरीवन, मेरा नाम राहुल, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel maths iq में। तो जैसा कि आप लोग जानते हो, हम मैथ का सिलेबस कवर कर रहे हैं और हमने सबसे पहले उस क्रम में सर्ड्स एंड इंडिसेस यानी घातांक और करणी को लिया था, जिसको हमने basic से, बिल्कुल basic से समझा और काफ़ी वीडियोस उसमें हमने की, यानी पूरा कवर कर लिया हमने उसको। काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस भी हमने किया था उसमें और उम्मीद है आप सभी ने उस वीडियो को देखा होगा, क्योंकि उस वीडियो में से आपके एग्ज़ाम में काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो मैंने आपसे वादा किया था कि नेक्स्ट चैप्टर जो आपका लेके आऊँगा वो ratio और proportion यानी अनुपात और समानुपात लेकर आऊँगा, बट कुछ हेल्थ इश्यूज के कारण वीडियो आने में थोड़ा समय लग गया। तो अब कोशिश ये रहेगी कि जिस प्रकार आपके पहले वीडियोज़ अपलोड हो रहे थे आगे भी अपलोड होते रहेंगे और आप इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपनी पढ़ाई को आगे करते रहोगे। तो आज हम ratio and proportion यानी आज हम ratio के बारे में समझेंगे। ratio को कवर करने के बाद बाद में proportion को हम देखेंगे। फिलहाल आज आज की क्लास में हम ratio को देखेंगे और ratio से रिलेटेड क्वेश्चंस को भी देखेंगे। Ratio के basic को समझना बहुत ज़रूरी है कि ratio होता क्या है, ratio के टाइप्स क्या होते हैं, ratio का यूज़ कहाँ होता है। तो काफ़ी कुछ हम basic से समझने वाले हैं आज की वीडियो में। बस आपसे उम्मीद इतना करता हूँ कि इस वीडियो को स्किप मत करना, इस वीडियो को देखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ratio करना सब जानते हैं। Ratio अगर आपसे कोई पूछ ले कि ratio होता क्या है तो शायद आपको बताने में बहुत तकलीफ़ हो सकती है। तो ratio के बारे में थोड़ा basic से समझना है आपको। आज की वीडियो में हम वही डिस्कशन करने वाले हैं और कुछ क्वेश्चंस भी देखेंगे, ठीक है। तो बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को और समझते हैं कि ratio होता क्या है। चलिए चलो देखो, यानी ratio किसे कहते हैं, अनुपात किसे कहते हैं। देखो मैं आपको लिखकर समझाता हूं कि मान लो मैंने लिखा यहाँ ए बटा बी, तो ये ये जो ए बटा बी है यह एक ratio है। कब? यह एक ratio है, अनुपात है, अनुपात है। कब? जब जब ए तथा ए तथा बी का प्रकार समान हो, का प्रकार समान हो, एक समान हो, एक समान हो।
एक समान हो। कहने का मतलब है, मतलब इनका टाइप सेम हो। क्या हो? टाइप वो सेम हो, तब यह क्या है? एक ratio है। क्या है? यह एक ratio है जब क्या, यह एक ratio है जब ए तथा बी का प्रकार एक समान हो, यानी टाइप सेम हो। यानी कि अगर मैं कहूं कि दस वीमेन, दस वीमेन तथा तथा ट्वेंटी फाइव मैन का मैन का ratio क्या होगा, ratio क्या होगा, क्या होगा, तो आप बता सकते हो क्या? मैंने पूछा है कि 10 वीमेन तथा 25 मैन का ratio क्या होगा, तो आप बता सकते हो? आप कहोगे हाँ बता सकता हूँ, 10 ratio 25 है ना। और आप इसको काट लूंगा मैं, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस। आपने कहा कि 10 वीमेन तथा 50 जो मैन हैं उनका ratio दो ratio पाँच होगा, बट बट यह गलत है। क्या है? गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि आपने यहाँ पर एक लाइन जो मैंने लिखा उसको ढंग से नहीं पढ़ा। मैंने क्या कहा, यह एक ratio है जब ए तथा बी का प्रकार समान हो, यानी टाइप सेम हो। अब यहाँ पर आपको टाइप पता है क्या? मैंने ये कहा आपको 10 वीमेन यानी 10 महिलाएं तथा 25 आदमियों का जो ratio है, जो अनुपात है वो क्या होगा, लेकिन आपको प्रकार नहीं पता। मैंने ये नहीं, आप, आपसे ये नहीं पूछा, ये नहीं प्रकार नहीं बताया कि किस चीज़ का ratio, ratio का प्रकार क्या है कि उसकी मैंने, जैसे कि मैं अगर ये कहता कि 10 औरत तथा 25 आदमियों के आयु का ratio, अगर मैं कहता आयु का ratio बताओ, मैं क्या कहता, आयु कहता, या मैं कहता उन 10 वीमेन तथा 25 मैन के वजन का ratio बताओ, या मैं कहता कि 10 वीमेन तथा 25 मैन का संख्याओं, 25 मैन के संख्याओं का ratio बताओ, संख्याओं का ratio बताओ। ये तब आप ratio यहाँ पर टू इस टू फाइव बता सकते थे। इसे ही मैंने क्या कहा, प्रकार। और भी चीज़ें हो सकती है, वजन हो सकता है, आयु हो सकता है, संख्याएं, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। तो यही है क्या टाइप, क्या है टाइप।
जब तक आपको टाइप नहीं पता होगा, उनका प्रकार नहीं पता होगा, तब तक आप उसको ratio नहीं कह सकते। ठीक है, आई होप आपको समझ में आया मैं क्या कहना चाहता हूँ कि कभी भी हम ratio को जो जज करेंगे, जब तक उसका प्रकार नहीं पता होगा उसको हम ratio नहीं कहेंगे। यदि हमें उसका प्रकार पता लग जाएगा तो हम उसको क्या कह सकते हैं कि वह ratio है। अगर मैं यहाँ पर कहता कि मान लो पाँच डॉग तथा पाँच डॉग तथा बीस कैट का कैट कैट की संख्या का अनुपात की संख्या का का ratio क्या होगा, ratio क्या होगा, तो अब आप बोल सकते हो कि फाइव डॉग तथा ट्वेंटी कैट होगा। काट लोगे तो पाँच चौक बीस, यानी आप कहोगे एक ratio चार होगा, यानी डॉग एक तो कैट चार। यानी मैंने आपको प्रकार बताया, यहाँ क्या बताया मैंने, संख्या बताया, तब आप ratio बता पा रहे हो डॉग और कैट की संख्याओं का अनुपात ये होगा। अगर मैं कहता पांच डॉग तथा बीस कैट का ratio बताओ, तो आप कहते कि मैं नहीं बता सकता, क्योंकि क्या पूछना चाहते हो आप, उसका प्रकार क्या है, उनके वजन का ratio बताऊं कि उनकी संख्याओं का ratio बताऊं या क्या क्या बताऊं मैं। ठीक है, तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। तो आप समझ गए कि ratio किसे कहते हैं। अब हम समझते हैं कि ratio का जो है ना यूज़ हम क्यों करते हैं, ratio का इस्तेमाल क्यों करते हैं, तो चलो अब हम उसको समझते हैं। तो यूज ऑफ ratio, अनुपात का क्या यूज है, हम क्यों करते हैं यूज। देखो, जब हमें जब हमें जब हमें या जब हम दो या दो से अधिक दो जब हम दो या दो से अधिक वैल्यूज वैल्यूज जब हम दो या दो से अधिक वैल्यूज का आपस में कंपैरिजन करते हैं, कंपैरिजन करते हैं, तो हम ratio का यूज करते हैं, करते हैं। या मैं सीधा-सीधा कहूँ कि दो या दो से अधिक वैल्यूज़ का कंपैरिजन करने के लिए ratio का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, जैसे मैं कहूँ, जैसे मैं ए तथा ए तथा बी का, बी की, ए तथा बी की आय का ratio, ए तथा बी की आय का अनुपात, आय का अनुपात, आय का अनुपात कितना है? टू इस टू वन है, टू इस टू वन है। यानी ए तथा बी के आय का अनुपात दो ratio एक है। तो ये ratio हमें दे दिया गया। तो अब ratio से हम क्या जज कर सकते हैं, क्या डिफाइन कर सकते हैं? क्या हम ये कह सकते हैं कि ए दो रुपये कमाता है और बी एक रुपये कमा सकता है, कमाता है? या हम ये कहेंगे कि जो है ए दो हज़ार रुपये या बी एक हज़ार रुपये कमाता है? या हम ये कहें कि ए दो लाख और बी एक लाख कमाता है? नहीं, हम क्या सैलरी यहाँ पर एग्जैक्ट नहीं बता सकते। तो हम बता क्या सकते हैं? तो मैंने क्या बोला यहाँ पर कि हम कंपैरिजन कर सकते हैं। कंपैरिजन का मतलब कि हम ये जरूर कह सकते हैं कि बी जितना भी कमाता है ए उसका दुगना कमाता है। कंपैरिजन का मतलब क्या हुआ कि बी जितना कमाता है ए उसका दुगना कमाता है। बस हम कंपैरिजन कर पा रहे हैं दोनों की आय का, दोनों की सैलरी का हम कंपैरिजन कर पा रहे हैं। तो यही बात मैं आपको समझाना चाहता हूं कि ratio का यूज सिर्फ कंपैरिजन के लिए किया जाता है, एक्चुअल वैल्यू हम नहीं बता सकते। अगर ratio डायरेक्ट दे रखा है तो हम नहीं बता सकते, सिर्फ हम कंपैरिजन कर सकते हैं। यहाँ पर तीन जने भी हो सकते हैं, मान लो यहाँ पर ए होता, बी होता, सी होता, इनकी आय का ratio दे देता, मान लो दो, चार, आठ, इस तरीके से दे देता। तो हम यहाँ पर न, कुछ सैलरी जज नहीं कर सकते, हम नहीं बता सकते सैलरी कि वो आठ हज़ार कमाता है, चार हज़ार कमाता है, दो हज़ार कमाता है। लेकिन हाँ, हम ये जरूर कह सकते हैं कि ए जो है बी का, बी सॉरी हाँ बी, ए जो है बी से आधी सैलरी कमाता है, यानी बी को जितनी भी सैलरी मिलती है ए को उसकी आधी मिलती है, और सी को बी से दुगनी सैलरी मिलती है, और सी को ए से चार गुनी सैलरी मिलती है। हम क्या कर पा रहे हैं, कंपैरिजन कर पा रहे हैं। हम ratio से सिर्फ कंपैरिजन कर पाते हैं, एक्चुअल वैल्यू नहीं पता। हाँ, लेकिन हमें ये जरूर पता है कि जो भी इनका सैलरी होगा, जो भी इनका सैलरी होगा वो मल्टीपल सेम होगा। मल्टीपल सेम यानी कि अगर यहाँ पर ये 10 से गुणा हो, 10 से गुणा हो यानी ये कितना हो जाए, 20 हो जाए, या 100 से गुणा कर लो, यहाँ पर 100 कर दो, अगर मैं 100 से यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दूँ, 100 से मल्टीप्लाई कर दूं, ये दो, अगर मुझे पता लग जाए कि ए 200 रुपये कमाता है तो ऑब्वियस सी बात है हम बता सकते हैं ये बी इसका दुगना कमाता होगा यानी 400 रुपये, और सी उसका कितना, आ, चार गुना यानी कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ यानी 800 रुपये। हमें ये पता है कि इनका मल्टीपल जो भी होगा वो सबका समान होगा, इनका जो भी मल्टीपल होगा वो क्या होगा, सबका समान होगा, लेकिन ratio से हम ये नहीं बता सकते कि एक्चुअल में वो चीज़ कितनी है। ठीक है, हाँ, किसी एक की वैल्यू हमें पता लग जाए तो हम सबकी बता सकते हैं, यानी कोई हमें उनके बीच का, उनके बीच का कोई भी रिलेशन हमें पता लग जाए तो हम ratio, एक्चुअल ratio तक जो है एक्चुअल वैल्यू तक पहुंच जाएंगे हम। ठीक है, तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा ये चीज़। अब चलो हम समझते हैं कि ratio के क्या-क्या प्रकार होते हैं, ratio कितने प्रकार के होते हैं वो भी हम थोड़ा सा समझते हैं। तो चलो देखो, देखो ratio में कुछ, इसके कुछ टाइप्स होते हैं, उस टाइप्स को जरा हम देख लेते हैं। जैसे मैं बात करूं सबसे पहले, मैं हिंदी और इंग्लिश में दोनों में कोशिश करूंगा आपको समझाने की। जैसे डुप्लीकेट ratio, फर्स्ट मैं बात करता हूं duplicate ratio. Duplicate ratio, duplicate ratio को हिंदी में क्या कहा जाता है, वर्गानुपात। क्या कहा जाता है, वर्गानुपात। क्या कहा जाता है, वर्गानुपात। ठीक है, तो वर्गानुपात होता क्या है, वर्गानुपात होता क्या है, तो देखो, यानी मान लो ए तथा बी, आ, कुछ ए तथा बी की आय का ratio मैं अगर कहूं कि कितना है, दो ratio तीन है, कितना है, दो ratio तीन है। ए तथा बी की आय का ratio मैंने कहा दो ratio तीन है। अब मैं कहता हूं, या एग्जामिनर आपसे कहता है कि इसका डुप्लीकेट ratio बताओ, या कहेगा हिंदी में कि इसका वर्गानुपात क्या होगा, तो आपको नाम के अंदर ही दिख रहा है वर्गानुपात, यानी वर्ग बताओ उसका अनुपात, वर्गानुपात बताओ। यानी जब ratio का डुप्लीकेट ratio डुप्लीकेट कर दिया जाए तो वो डुप्लीकेट ratio कहलाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना, बस ratio का वर्ग कर देना है। यानी एग्जामिनर आपसे चाहता है कि A square ratio B square क्या होगा, वो आपसे ये पूछना चाहता है, तो आप बस इनके ratio का भी स्क्वायर कर दो, तो कितना हो जाएगा, दो दूना चार ratio तीन तिया नौ। तो ये हो जाएगा ए तथा बी के आय का डुप्लीकेट ratio, ठीक है, यानी वर्गानुपात। तो जब भी किसी भी प्रकार के ratio का आपको वर्गानुपात करने को कहे, वर्गानुपात निकालने को कहे, तो आप सिर्फ ratio का क्या कर देना है, आपको ratio का वर्ग कर देना है बस। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल और ले लेता हूं। जैसे मान लो कहे कि P तथा Q का ratio तीन ratio पाँच है और कहे कि इसका वर्गानुपात बताओ, तो आपको क्या करना है, इसका स्क्वायर कर देता है, तीन का स्क्वायर नौ और पाँच का स्क्वायर पच्चीस, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया डुप्लीकेट ratio. अब बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट जो होता है इसका प्रकार, नेक्स्ट पेज, प्रीवियस ईयर पे चलते हैं। मैं यहाँ पर पेज ऐड कर लेता हूँ। चलो देखो, अगला है, हमने पढ़ा डुप्लीकेट ratio, अब होता है sub duplicate ratio. Sub duplicate ratio, duplicate ratio. Sub duplicate ratio को हिंदी में क्या कहते हैं? हिंदी में कहते हैं वर्ग, वर्ग मूलानुपात, वर्ग मूलानुपात, वर्ग मूलानुपात। ठीक है, तो ये होता क्या है वर्गमूला अनुपात? देखो देखो यहाँ पर वर्ग मूल यानी जो भी ratio है उसके वर्गमूल की बात कर रहा है, उसका वर्गमूल बताओ क्या होगा। जैसे मैं कहूँ कि A तथा B जो ratio है A तथा B का, आई का ratio ले लो। मैंने कहा यहाँ पर ये चार हो गया और ये कितना हो गया, नौ हो गया। ठीक है, अब क्वेश्चन में आपसे जब ये कहा जाए कि इस ratio का आपको वर्गमूलानुपात ratio क्या होगा, यानी सब डुप्लीकेट ratio क्या होगा, तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं, नाम में ही वर्गमूल दिख रहा है, यानी ratio का आप वर्गमूल निकाल दो, उसका वर्गमूल अनुपात हो जाएगा। तो यानी वो आपसे एग्जामिनर पूछना चाहता है कि A under root A under root B कितना होगा, तो कोई बात नहीं, आप इसका भी अंडर रूट निकाल दो, चार अंडर रूट नौ, तो कितना होता है, ये दो हो जाता है और ये कितना हो जाता है, तीन हो जाता है। तो ये इसका आंसर होगा। जब आपसे वर्ग मूलानुपात निकालने को कहे तो आपको सिर्फ उसका स्क्वायर रूट निकाल देना है, वो उसका आंसर कहलाएगा। एक एग्जांपल और ले लेता हूँ छोटा सा कोई सा, जैसे यहाँ पर ले लेता हूँ मैं चौंसठ तथा चौंसठ तथा चौंसठ तथा ले लेते हैं हम थर्टी सिक्स। और आपसे पूछा जाए कि इसका वर्ग मूलानुपात क्या होगा, यानी सब डुप्लीकेट ratio क्या होगा, तो कुछ नहीं, इसका वर्गमूल निकाल दो, तो इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा, तो ये आठ का स्क्वायर होता है आठ, ये छः का स्क्वायर होता है तो छः। अब ये और कट रहा है तो आप इसको काट लो, काट लो, दो चौक आठ, दो तिया छः, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद है समझ में आया होगा सब, सब डुप्लीकेट ratio किसे कहते हैं। अब नेक्स्ट टाइप कौन सा होता है वो भी देख लेते हैं। नेक्स्ट जो टाइप होगा इसका, नेक्स्ट जो टाइप होगा वो होता है आपका ट्रिप्लिकेट ratio. कि ट्रिप्लिकेट ratio क्या होता है, देखो थोड़ा स्लो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। अगर आपको ऑलरेडी इन चीज़ों के बारे में थोड़ी सी नॉलेज हो तो आप वीडियो की स्पीड को थोड़ा बढ़ा सकते हो। यूट्यूब पे अच्छा फंक्शन है कि आप वीडियो को थोड़ा फास्ट करके देख सकते हो, स्लो करके देख सकते हो, तो आप इसको थोड़ा सा स्पीड बढ़ा के देख सकते हो। ठीक है, तो ट्रिप्लिकेट ratio क्या होता है, इसे कहते हैं त्रि, आ, इसको कहते हैं सॉरी घनानुपात, घना घनानुपात। इस पेन टैप पे थोड़ा सा राइटिंग बनाने में दिक्कत है, चलो देखो घनानुपात यानी ट्रिप्लिकेट, सॉरी ट्रिप्लिकेट ratio, हाँ ट्रिप्लिकेट ratio किसे कहते हैं, आपको दिख रहा है घनानुपात यानी ratio का क्या कर दो, घन कर दो, बस वो उसका ratio कहलाएगा। जैसे मान लो ये कहे कि P तथा Q कोई ratio है तीन और दो, और आपसे कहे कि इसका ट्रिप्लिकेट ratio बताओ या घनानुपात क्या होगा, तो कुछ नहीं, इसका घन कर दो। घन पता आप सबको पता है कि घन मतलब क्यूब होता है, यानी वो आपसे क्यूब पूछ रहा है। तो तीन का क्यूब ट्वेंटी सेवन और दो का क्यूब आठ, तो ये इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इसमें एक एग्जांपल चलो और ले लेते हैं, छोटा सा कोई सा भी। जैसे आपसे कहे कि A तथा B, जैसे इनका ratio दे दे एक ratio दो, आपसे पूछे कि इसका घनानुपात बताओ, यानी घनानुपात आपको पता है क्यूब की बात कर रहा है, क्यूब की बात कर रहा है, तो आप यहाँ से एक का क्यूब एक होता है, दो का क्यूब कितना होता है, आठ होता है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट टाइप देखते हैं, नेक्स्ट टाइप कौन सा है। अब जैसे वर्ग वर्ग वर्गानुपात था, वर्ग मूलानुपात था, इसी प्रकार वो जो आ, क्या नाम है आपका ये घनानुपात, तो घन मूलानुपात भी तो होगा, यानी सब ट्रिप्लिकेट ratio. क्या? सब triplicate ratio, sub triplicate ratio.
उम्मीद है थोड़े दिन में राइटिंग थोड़ी सी बैठ जाएगी इस पेन टैब पे। सब ट्रिप्लिकेट ratio, और हिंदी में कहे तो घन मूलानुपाती, घन मूलानुपात, घन मूलानुपात, घन मूलानुपात क्या होता है? देखो वही चीज सेम घनमूल निकालने को कह रहा है, यानी जो भी ratio है उसका घनमूल को निकाल दो। जैसे कह दे ए बी, यहाँ पर दे दे आपको आठ अनुपात सत्ताईस, तो इसका आपको कहेगा क्वेश्चन में कहे कि इसका घन मूलानुपात बताओ, यानी सब ट्रिप्लिकेट ratio बताओ, तो बस कर दो ना, क्यूब, इसका क्यूब रूट निकाल दो। यानी वो आपसे एग्जामिनर पूछ रहा है क्या कि इसका क्यूब रूट ए और यहाँ पर बी, क्यूब रूट कितना होगा, तो बस कर दो, तो आठ ratio सत्ताईस क्यूब रूट कितना होता है, तो ये दो का क्यूब होता है और ये तीन का क्यूब होता है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। चलो नेक्स्ट टाइप देखते हैं, नेक्स्ट टाइप कौन सा है। नेक्स्ट टाइप बात करते हैं इनवर्स ratio. तो ये भी काफ़ी यूज हो जाता है क्वेश्चंस में, इनवर्स ratio. इनवर्स ratio यानी उल्टा, किसी चीज़ का ratio का उल्टा अनुपात जब आपसे कहे तो वो उसे इनवर्स ratio कहते हैं। इनवर्स मतलब आप समझते हो, जैसे यहाँ पर कह दे कि ए तथा ए तथा बी का अनुपात कितना है, दो ratio तीन है, दो ratio तीन है, और आपसे कहे कि इसका इनवर्स ratio बताओ कि इनवर्स ratio क्या होगा। हालांकि क्वेश्चन में डायरेक्ट तो नहीं पूछेगा, क्वेश्चंस में यूज होंगे ये, तो आपका आप इसका इनवर्स ratio निकाल सकते हो। इनवर्स मतलब उल्टा, यानी वो आपसे एग्जामिनर पूछ रहा है कि one by A ratio one by B बताओ, यही तो कह रहा है, ए का उल्टा वन बाई ए होगा, बी का उल्टा वन बाई बी होगा, यानी आप कहोगे एक बटा दो ratio एक बटा तीन। अब अब एक हो जाता है कंपाउंड ratio. क्या हो जाता है? Compound ratio. Compound ratio Hindi में इसको आप मिश्रित अनुपात कह सकते हो, मिश्रित अनुपात। ठीक है, मिश्रित अनुपात क्या होते हैं या कंपाउंड ratio क्या होते हैं, जरा उसको समझो। जैसे A ratio B, A ratio B आपको दे दिया दो अनुपात तीन है, और एक और ratio आपको दे दे, मान लो सी अनुपात डी एक अनुपात तीन ले लो, ये है। और आपसे बोले कि इनका कंपाउंड ratio बताओ, यानी मिश्रित जो अनुपात है वो क्या होगा। तो कुछ नहीं करना आपको, यानी वो कहना क्या चाहता है, इसकी गुणा इससे, जो जिस प्लेस पे है उसकी जो गुणा है उसी के सेम प्लेस वाली वैल्यू से करनी है, तो बी की गुणा डी से कर दो। यानी आपसे पूछना चाहता है कि एसी अनुपात बीडी कितना होगा, एग्जामिनर आपसे ये पूछना चाहता है। तो आप बता सकते हो ना, दो को एक से गुणा करोगे दो अनुपात तीन को करोगे तीन से, तीन तिया नौ, तो ये हो जाएगा क्या, कंपाउंड ratio. ठीक है, उम्मीद है आपको सारे टाइप्स ऑफ ratio समझ में आ गया होगा कि कैसे करना है। मैंने सारे टाइप्स बताए आपको, ratio क्या है, ratio और ratio के basic को हमने समझा। अब हम देखते हैं कि ratio को कैसे समअप करते हैं, दो प्रकार की, दो प्रकार की ratio को, तीन प्रकार की ratio को किस प्रकार हम सम समअप करते हैं। तो चलो आ, चलते हैं क्वेश्चंस की ओर। अब देखो ये क्वेश्चन है कि यदि ए अनुपात बी, यदि ए अनुपात बी आपको दे दिया गया कितना है, सात अनुपात छः है, और आपको दे दिया गया कि बी अनुपात सी क्या है, छः अनुपात तेरह है, और आपसे पूछा गया कि ये तीनों का कंबाइंड करें तो एक ये संयुक्त ratio ए बी सी का जो बनेगा वो क्या बनेगा। तो कैसे करते हैं इस तरह के क्वेश्चंस को, देखो अलग-अलग तरीके के टीचर्स अलग-अलग तरीका बताते हैं, तो आपको जो बेस्ट लगे आप उसका यूज़ करो। मैं आपको एक ही तरीका बताने की कोशिश कर रहा हूँ, यही आप समझना और इसी को एग्जाम में यूज़ करो, इसी को यूज़ करो, काफ़ी फास्ट होगा, कोई दिक्कत भी नहीं होगी, गलती होने के चांसेस भी कम है इसमें। तो देखो कैसे, यहाँ पर हम क्या करते हैं, जब हम ए बी सी बनाने की कोशिश करते हैं तो एक बात यहाँ पर देखने की क्या है, देखो यहाँ ए है, सी है, बट बी यहाँ पर देखो दो बार है। बी वैल्यूज अच्छी बात है, यहाँ वैल्यूज भी क्या है, सेम है, तो हम डायरेक्टली नहीं कह सकते कि A ratio B ratio C जो होगा, ए की जगह पे क्या है, सेवन है यानी, और बी की जगह पे क्या है, छः है, और सी की जगह पे क्या है आपका थर्टीन है। कितना है, थर्टीन है। तो जो चीज समान है, सेम है, सेम है, वो चीज सेम होना जरूरी है। और यहां पर 6 है और 6 है, तो डायरेक्टली हम ratio को समअप करके कह सकते हैं कि ratio सात छः तेरह होगा। ठीक है, चलो आगे देखते हैं, इसकी वैरायटी को थोड़ा सा चेंज करते हैं।
जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि ए ratio बी आपको दे दिया कितना है, तीन अनुपात पाँच है, और बी ratio सी आपको दे दिया कितना है, दस अनुपात सात है। अब यहाँ पर आपको फिर से क्या बताना है, ए बी सी बताना है कि A ratio B ratio C क्या होगा। तो हमने क्या देखा, हमें जो नज़र डालनी है ना, वो नज़र डालनी है कि सेम चीज़ क्या है, क्या है जो रिपीट है, कौन सी वैल्यू है या कौन सी जो आपका आ, संख्या है या वो जो रिपीट है, वैल्यू कौन सी रिपीट है। तो आपने कहा यहाँ पर जो वैल्यू है बी है वो रिपीट है, यानी वो सेम है। अगर वो सेम है तो उसकी वैल्यू का भी सेम होना जरूरी है। लेकिन यहाँ पर पाँच है और यहाँ पर दस है, गड़बड़ है। या तो यहाँ दस होता और यहाँ भी दस होता, या फिर यहाँ पाँच होता और यहाँ भी पाँच होता, तो हम डायरेक्टली ratio को क्या कर सकते थे, हम सम अप कर सकते थे। बट इस केस में क्या हम सम अप कर सकते हैं? नहीं। तो क्या हम सेम नहीं कर सकते? हाँ, सेम कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे सेम, जरा समझो। तो एक बात और ध्यान रखना यहाँ पर जो मैं आपको समझा रहा हूँ कि अनुपात में यानी ratio में किसी भी संख्या का गुणा किया जाए या किसी भी संख्या का किसी भी संख्या से भाग किया जाए तो ratio पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। जैसे मैं एग्जांपल यहाँ पर आपको समझाता हूँ, जैसे P अनुपात Q कितना है, दो अनुपात तीन है, ठीक है। अब मैं कहूँ, मैंने क्या कहा कि किसी भी संख्या से मल्टीप्लाई करने पर ratio पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। मान लो मैं ऊपर भी k से मल्टीप्लाई कर दूं और नीचे भी k से मल्टीप्लाई कर दूं, यानी ratio है ना दो बटा तीन यानी टू इस टू थ्री है। तो मैंने क्या किया, सेम वैल्यू से, सेम वैल्यू से, इस शब्द का ध्यान रखना कि सेम वैल्यू से मल्टीप्लाई करने पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, सेम वैल्यू से डिवाइड करने पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। ये नहीं कि ऊपर वाले को के से नीचे वाले को जो है जो है क्यू कुछ भी ले लो, एक्स से डिवाइड गुणा कर दिया, नहीं, वैल्यू का सेम होना जरूरी है। अगर सेम वैल्यू से गुणा करते हैं या भाग करते हैं तो ratio चेंज नहीं होता, ratio वही रहता है। देखो ये कट ही तो जाएगा वापस, के से के कट गया तो वापस वही टू इस टू थ्री ही रह जाएगा, समझ रहे हो। जैसे दो बटा तीन था, मान लो मैंने दस से गुणा कर दिया, ऊपर भी मैं दस से गुणा करता हूँ, नीचे भी दस से गुणा करता हूँ, तो ये कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। बाद में इसको काटोगे तो वापस टू इस टू थ्री ही तो रह जाएगा ये, ठीक है। इसी प्रकार मल्टीप्लाई का भी, डिवीजन का भी है। तो ratio पे आप चाहे डिवाइड सेम संख्या से करो चाहे मल्टीप्लाई सेम संख्या से करो, तो ratio पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। तो यहाँ पर समझो ये बात, जैसे यहाँ पर क्या है, पाँच है, पाँच है, क्या मैं पाँच को दस बना सकता हूँ? ऑब्वियस सी बात है बना सकता हूँ, दो से गुणा कर दूं तो। तो मैं इसको दो से पाँच को गुणा करूंगा, लेकिन मैंने यहाँ पर क्या बताया, ratio को पूरा गुणा करना पड़ेगा आपको। ये नहीं कि ऊपर वाले को गुणा करके छोड़ दिया या जो है आगे वाले को गुणा करके छोड़ दिया, पूरी ratio को सेम संख्या से गुणा करना पड़ता है हमें। यानी कि आपको इस पूरे जो ratio है, ये पूरा ratio है, इस पूरे को दो से गुणा करना पड़ेगा। तो ये कितना हो जाएगा, दो तिया छः, और ये कितना हो जाएगा, दो पंचे दस। अब ratio पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, क्यों? क्योंकि वापस दो से काट भी तो सकते हो ratio को। ratio को जब तक कट रहा है तब तक आप काट सकते हो, ठीक है। तो इससे तभी वो फाइनल ratio कहलाता है, फाइनल ratio तभी कहलाता है। अदरवाइज अब उसको जितने पे, जैसे मान लो छः दस है, आप छः दस पे भी छोड़ सकते हो, बट कट रहा है तो काट भी सकते हो, ठीक है। तो इसलिए कहता हूँ, कहते हैं कि ratio पर किसी भी संख्या से गुणा या भाग करने पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो यहाँ पर छः दस हो गया, और यहाँ पर ये कितना है, दस ratio सात है, यानी ये कितना है, ए है, ये बी है, और ये बी है, और ये सी है। तो देखो बी सेम हो गया, अगर बी सेम हो गया तो डायरेक्टली आंसर आ जाएगा छः दस सात, छः दस सात इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन समझते हैं। चलो इसमें देखो थोड़ा सा चेंज है, क्या है, ए ratio बी दो अनुपात तीन, और यहाँ पर बी ratio सी पाँच अनुपात एक। अब आपसे फिर से बोला है कि ए बी सी बताओ। अब यहाँ पर समझना क्या है, अब यहाँ पर क्या सेम है, फिर से बी सेम है, बी सेम है तो बी का सेम होना भी जरूरी है, बट यहाँ पर तीन है, यहाँ पर पाँच है, गड़बड़ है, गड़बड़ है तो हम सेम करेंगे। तो क्या इसको पाँच बना सकते हो? मुश्किल है थोड़ा सा, है ना, डिवाइड करना पड़ेगा, गुणा करना पड़ेगा। इसको तीन, थोड़ा सा इसमें भी प्रॉब्लम है गुणा भाग करने में। तो क्यों ना हम इसको सेम करें, तो सेम करें तो करें कैसे, छोटी छोटी वैल्यू बन जाए और दोनों समान हो जाए। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर बराबर करने के लिए इनका एलसीएम देख लेते हैं, एलसीएम देख लेते हैं और दोनों को जो भी इनका एलसीएम होगा वही बना देते हैं, दोनों समान हो जाएगा। तो तीन और पाँच का एलसीएम कितना होता है, पंद्रह होता है, तीन पचे पंद्रह। यानी अगर मैं इसको इस वाले पोर्शन को इस वाले पोर्शन को पाँच से गुणा कर दूं, कितने से, पाँच से गुणा कर दूं, तो ये पाँच दूनी दस और पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा, ये पंद्रह हो जाएगा। और इस वाले ratio को मैं तीन से गुणा कर दूं तो ये तीन बजे पंद्रह, तीन एकम तीन, यानी यहाँ भी पंद्रह हो जाएगा और यहाँ भी पंद्रह हो जाएगा। तो हमारी बात बन जाएगी, बना देते हैं तो हो जाएगा पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह ratio, और यहाँ पर तीन पचे पंद्रह और तीन एकम तीन।
अब देखो बी सेम हो गया, बी सेम हो गया तो बी को एक बार लिख दो, दस अनुपात पंद्रह अनुपात तीन, तो ये ए बी सी ये ratio इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं और समझते हैं क्या है। अब यहाँ पर क्या है, देखो A B C D sum up करने को आ गया। अब यहाँ पर पहले तो पिछले क्वेश्चन में ए बी सी तक किया था, अब डी भी आ गया, कोई बात नहीं, कोई बड़ी बात नहीं है। क्या करना है आपको, A ratio B, B ratio C, इनको तो समअप करना आता है ना, इसको तो बी से सी का हमने कैसे करते हैं। यहाँ पर कितना है, दो अनुपात तीन है, और यहाँ पर बी बी सी कितना है तो पाँच नौ है। तो पहले क्यों ना हम ए बी सी बना लें, ए बी सी बना लेते हैं, बाद में ए बी सी में सी डी जोड़ देंगे, ए बी सी डी बन जाएगा। तो चलो बनाते हैं। तो यहाँ पर देखो इसको पंद्रह बनाएंगे, जैसे पिछले सेम क्वेश्चन में हमने क्या किया था, इसको एलसीएम देखा था, इनका एलसीएम पंद्रह है तो इसको पंद्रह बनाते हैं। तो पूरे को कितने से गुणा करोगे आप, इसको पाँच से, और इस पूरे को कितने से, तीन से। तो हो जाएगा पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, यहाँ पर तीन पचे पंद्रह लिख चुका हूँ, तीन निम सत्ताईस, यानी ये कितना हो गया, सत्ताईस हो गया। ठीक है, और इसमें सी डी और मर्ज करते हैं, ये क्या आ गया आपका, ये आ गया ए बी सी। तो ए बी सी का अनुपात आपका निकल गया। अब यहाँ पर आपको सी और डी और ले लेना है। तो सी डी कितना दे रखा है आपका, छः अनुपात सात दे रखा है, है ना। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर कॉमन क्या है, कॉमन क्या है, सेम क्या है, तो सी सेम है। क्या है, सी सेम है, तो सी सेम है तो सी का भी सेम होना ज़रूरी है, सी की वैल्यूज़ का भी सेम होना ज़रूरी है। यहाँ सत्ताईस है, यहाँ छः है, गड़बड़ है। सेम करते हैं तो इनका एलसीएम क्या होगा, आप कहोगे इसका एलसीएम हो जाएगा फिफ्टी फोर, क्योंकि सत्ताईस दूनी चौवन और छः निम चौवन होता है। तो क्यों ना इसको भी चौवन और इसको भी चौवन बना दें हम। तो इसको दो से गुणा करना पड़ेगा, तो यानी इसको दो से गुणा करने का मतलब इस पूरे को दो से आपको गुणा करना पड़ेगा, और इसको इसको नौ से गुणा सॉरी हाँ सॉरी नौ से गुणा करना पड़ेगा। तो इसको नौ से गुणा करने का मतलब है इस पूरे को नौ से गुणा करना पड़ेगा। तो दो से करो, ये कितना हो जाएगा, दो धाम बीस अनुपात दो पंद्रह दूनी तीस अनुपात सत्ताईस दूनी चौवन, ठीक है, सत्ताईस दूनी चौवन और अनुपात नौ छिक चौवन लिख दिया एक बार, नौ सत्ते तिरसठ। तो ये आ गया आपका ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद है आपको ए बी सी डी भी समअप करना आ गया होगा। देखो इसमें अलग अलग तरीके के रूल होते हैं, कुछ लोग जो है इसको डायरेक्टली इस तरीके से भी करते हैं, ए बी हाँ, ए बी बी सी है, इसके नीचे बी और सी लिख देते हैं, फिर यहाँ पर इस तरीके से बी को आगे बढ़ा दिया, बी को आगे बढ़ा दिया, फिर गुणा करके लिख देते हैं। काफ़ी सारे तरीके हैं करने के, बट मैं ये तरीका बेस्ट समझता हूँ और इस तरीके से एक जो है ऑप्शन से भी हम एलिमिनेट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने ऑप्शंस नहीं लिए, ऑप्शन लेता तो आपको ऑप्शन से भी करके बताता कि डायरेक्टली ऑप्शन से कैसे आपको एलिमिनेट करके आंसर कर देना है। ठीक है, तो चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो ये क्वेश्चन समझो अब क्या क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको दे दिया ए ratio बी दो बट्टा नौ एक बट्टा तीन, और यहाँ पर बी ratio सी, ये आपके एसएससी में आया हुआ एक क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, मैंने वहीं से लिया है ये क्वेश्चन। दो बट्टा सात, यहाँ पर पाँच बट्टे चौदह, और यहाँ पर डी, तो देखो डी ratio सी दे रखा है, आप इसको सी ratio डी लिख दो, तो सी ratio डी कितना हो जाएगा आपका, आपका दस ratio सात। ठीक है, तो चलो यहाँ पर फिर से ए बी सी डी आपसे पूछा है, तो पहले हम ए बी सी बना लेते हैं, बट यहाँ पर फ्रैक्शन में आ गया। अब फ्रैक्शन में आ गया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फ्रैक्शन वाले को हम कैसे सॉल्व करते हैं जरा देखो। यहाँ पर क्या है, दो बटन नौ, ये वाली वैल्यू मैं इधर लिख रहा हूँ, अनुपात एक बट्टा तीन। देखो फ्रैक्शन वाले को किस तरीके से सॉल्व करना है आपको, पहले क्या करना है आप देख, पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर ये जो नीचे जो वैल्यूज़ हैं इनमें देख लो कि क्या कुछ कट रहा है आपस में। अगर आपस में कट रहा है तो पहले काट लो, चीज़ें आसान हो जाती है इससे। यहाँ पर देखो कट रहा है ये तीन एकम तीन और तीन तिया नौ। ठीक है, इतना करने के बाद आपको डायरेक्टली क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है, सीधा क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है। एक ऊपर जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा, ये एक, एक दूनी दो हो जाएगा, अनुपात ये तीन ऊपर जाएगा, तीन एकम तीन हो जाएगा, यानी आपका ए ratio बी आपका कितना आ गया, दो ratio तीन आ गया। ठीक है, अब यहाँ से हम बी और सी निकाल लेते हैं। B ratio C, sorry B ratio C कितना हो गया आपका, यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ कहीं छुप ना जाए, यहाँ पे। चलो जैसे यहाँ पर बी ratio सी कितना है, दो बट्टे सात ratio पाँच ratio चौदह, सॉरी पाँच बटा चौदह, दो बट्टे सात ratio पाँच बटे चौदह। तो मैंने क्या बताया आपको कि पहले नीचे अगर आपस में कट रहा है तो काट लो, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, डायरेक्टली क्रॉस मल्टीप्लाई, दो दूना चार और एक पंचे पाँच, तो चार ratio पाँच। तो आपका बी ratio सी कितना आ गया, बी ratio सी आ गया आपका चार ratio पाँच। ठीक है, चार ratio पाँच आ गया। अब यहाँ पर सी और डी कितना दे रखा है आपको, अच्छा ये मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया, यहाँ पर मैंने सही से नहीं लिखा इसको पूरा, इसको सही से लिख देता हूँ।
कितना है डी सी, सात बटे दस, ये डी सी था, सात बटे दस आगे था, ठीक है। डी हमने डी को पीछे कर दिया, यानी ये आगे आ जाएगा, सी आगे आ जाएगा, यानी तीन बटा पाँच ratio सात बटे दस। तो बस नीचे कट रहा है, काट लो, पाँच दूनी दस, तो दो तिया छः और ये एक सते सात, यानी छः ratio सात आ जाएगा। यहाँ पर आपका पहले ए बी सी बना लो, पहले ए बी सी बना लो, तो यहाँ पर इनका एलसीएम बारह होगा, तीन और चार का, तो बारह बनाओ, तो इस पूरे को चार से और इस पूरे को तीन से, तो कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, तीन चौक बारह, तीन पचे पंद्रह, तो ये आपका क्या आ गया, ए बी सी आ गया। अब सी डी और मर्ज करना है, सी डी कितना है आपका, छः ratio सात है, छः ratio सात है, तो नहीं सी, ये दोनों सी हो गए। सी क्या है, सेम होना चाहिए, सी अगर सेम होना चाहिए, यहाँ पंद्रह है यहाँ छः है, तो सेम करो भाई, सेम करते हैं तो इनका एलसीएम कितना होगा, थर्टी होगा, पंद्रह और छः का एलसीएम थर्टी होगा, तो तीस बनाओ, तो इस पूरे को कितने से गुणा करोगे, आपको दो से गुणा करना पड़ेगा, क्योंकि दो से जब पंद्रह को गुणा करोगे तीस होगा, तो इस पूरे को करना पड़ेगा आपको, ठीक है। और इसको कितने से गुणा करना पड़ेगा, इसको गुणा करना पड़ेगा आपको कितने से, तो भाई पाँच छः तीस होता है ना, यानी फाइव से करना पड़ेगा, तो इस पूरे को करना पड़ेगा छः और सात को, तो कर देते हैं गुणा, यहाँ पर हो जाएगा कितना, दो अट्ठे सोलह, ठीक है, बारह दूनी चौबीस, पंद्रह दूनी तीस, और यहाँ पर पाँच छः तीस लिख दिया, पाँच सते पैंतीस, तो ये हो जाएगा ए बी सी डी। क्या हो जाएगा, ए बी सी डी, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद है आप बना पा रहे होगे, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है तो इजीली सॉल्व हो जाते हैं, ये इतना लंबा ये आपको समझा रहा हूँ बस मैं, अदरवाइज क्वेश्चंस डायरेक्टली दिमाग में यहाँ पर काटना है कि तीन तिया नौ डायरेक्टली क्रॉस करना है या सात से काटा क्रॉस, पेपर में लिखना नहीं है। फिलहाल basic समझ रहे हो तो इसलिए यहाँ पर आपको मैं लिख के समझा रहा हूँ, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेना बिल्कुल भी कि क्या हमें लिख कर करना पड़ेगा, नहीं, कुछ चीज़ें मान के चलो कि क्वेश्चन में सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट काम तो दिमाग में ही कर लेना है, थोड़ा बहुत लिखना पड़ता है, वो आप लिख कर जो आंसर क्विकली कर सकते हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। अब क्या है, अच्छा क्वेश्चन है। अब यहाँ पर क्या दे रखा है, ए ratio बी दे रखा है, बी ratio सी दे रखा है और सी ratio डी दे रखा है, लेकिन अब की बार आपसे ये नहीं पूछा कि ए बी सी डी बताओ, आपसे सिर्फ पूछ लिया ए ratio सी बताओ। तो ए ratio सी बताने के लिए अब या तो आपके पास एक तरीका है क्या कि आप ए बी सी बनाओ, ठीक है, फिर आप ए बी सी डी बनाओ, उसके साथ सी डी को मर्ज करो, ए बी सी बनाकर सी डी के साथ ए बी सी डी बनाओ, फिर वहां से ए और सी का डायरेक्टली आप ratio बताओ क्या होगा, वो उसका आंसर कहलाएगा। एक तो तरीका ये है आपके पास जो कि थोड़ा सा लंबा प्रोसेस है। एक तरीका कौन सा है जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ, वो ध्यान से समझना। ये समझे तो आप कहोगे हाँ कुछ आज नया सीखने को मिला और अच्छा मिला। क्या कि देखो यहाँ पर ए ratio सी पूछा है ना आपसे, ए ratio सी आपसे पूछा है, ए ratio सी आपसे अगर पूछा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर देखो ए से सी तक, ए से सी तक जाने में कई सारे ratio बीच में आए होंगे। जैसे मैं कहूँ कि ए से सी तक जाने के लिए ए बटा बी भी आया होगा, बी बटा सी भी आया होगा, है ना, ये आया होगा, दो ratio आए होंगे ए बटा बी से बी बटा सी। यानी मैं अगर आपको डायरेक्टली कहूँ तो आप इतना ध्यान रखना है कि ratio में ऊपर वाला, यानी ऊपर जो, ऊपर जो वैल्यू है, ऊपर जो संख्या, सॉरी, ऊपर जो भी आपका यहाँ पर वैल्यू है ए है, तो ए से शुरू करना है और आपको ख़त्म किस पे करना है, सी पे ख़त्म करना है। इतना ध्यान रख लो आप। यानी जैसे ए बी सी डी में ही आपको करना है कि ए के बाद क्या आता है बी, फिर बी के कंटिन्यू करना है, बी के बाद क्या आता है सी, फिर सी को कंटिन्यू करना है, सी के बाद क्या आता है डी, जहाँ तक जाना है, जहाँ तक जरूरत है वहीं तक जाएंगे। यहाँ पर हमें सिर्फ सी तक जाना है क्योंकि ए बटा सी है, तो ए के बाद क्या आता है बी, फिर बी को कंटिन्यू किया, बी के बाद क्या आया सी, तो ए बी बी सी। अब यहाँ पर ध्यान से देखो ए बी, ए बटा बी दे रखा है दो बटा तीन, यहाँ दो बटा तीन रख दिया, गुना में बी बटा सी दे रखा है चार बटे सात, यहाँ चार बटे सात रख दिया, तो बस आंसर आ गया दो चौक आठ और तीन सत्ते इक्कीस। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ गया आठ बटे इक्कीस। देखो कितना जल्दी हमने कर लिया, अदरवाइज हमें ए बी सी डी बनाना पड़ेगा, उसके बाद बताना पड़ेगा, थोड़ा सा लंबा प्रोसेस हो जाता है वो, ठीक है। आओ नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, इस क्वेश्चन में ना, पिछले क्वेश्चन में आ, हो सकता कि वो आपसे आ, कुछ और भी पूछ ले, जैसे यहाँ पर ए सी पूछा है, हो सकता है आपसे बी डी पूछ ले कि बी ratio डी क्या होगा, है ना, तो भी बता सकते हैं हम। बी से डी तक जाना है आपको, यानी बी डी बनाना है तो बी से डी तक जाना है, तो बी बटा सी, सी कंटिन्यू करेंगे सी बटा डी, ठीक है। यहाँ बी बटा सी की वैल्यू कितनी दे रखी है चार बटे सात, चार बटे सात रख दिया आपने, और सी बटे डी की वैल्यू कितनी है तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच रख दिया आपने, तो कितना आ जाएगा चार तिया बारह बटे में सात पंचे पैंतीस, तो बारह बटे पैंतीस, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। और भी काफ़ी चीज़ें आपसे इसमें पूछ सकता है, आप इजीली उसको बता सकते हो, ठीक है। बस आपको ये तरीका फॉलो करना है, ये तरीका ध्यान रखना है, ठीक है कि ठीक है कि मतलब ऊपर वाली वैल्यू जो भी है वहाँ से शुरू करना है और नीचे वाले पर ख़त्म करना है आपको, ठीक है। चलो आओ नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है, क्या है क्वेश्चन?
आपको ratio दे रखा है और यहाँ पर आपको ए बी बटा सी डी पूछ लिया। अब इसमें भी कुछ बच्चे क्या करेंगे कि ratio निकालेंगे, ए बी सी डी बनाएंगे, उसके बाद वैल्यू पुट करेंगे। नहीं, इतना ज़रूरत नहीं है। एक बार इसको खोल के लिखो, इसको मैं यूँ नहीं लिख सकता, ए बटा सी गुना में, सॉरी हाँ, ए बटा सी गुना में बी बटा डी लिख सकता हूँ। और अभी अब देखो हमारे पास डायरेक्ट ratio तो नहीं है ना ए और सी, लेकिन हमें अभी पीछे क्लास में, यानी सॉरी पीछे जो क्वेश्चन था उसमें समझा था, ए से सी तक जाना हमने सीखा कि ए बटा बी गुना बी बटा सी, और बी से डी तक जाना हमने सीखा बी बटा सी गुना सी बटा डी। बस उठा के वैल्यू रखो और आंसर आ गया। ए बटा बी कितना है आपका, तीन बटे चार है, तीन बटा चार आ गया यहाँ, गुना में बी बटा सी कितना है, दो बटे सात है, दो बटे सात रखा, गुना में बी बटा सी फिर से दो बटा सात एक बार लिखो, और सी बटा डी आपको पाँच बटे दो दे रखा है, पाँच बटे दो लिखो। अब जो कट रहा है उसको काट लो, तो दो दूना चार, ये ख़त्म हो गया। और कुछ बता, तीन पचे पंद्रह ऊपर हो गया, ऊपर पंद्रह हो गया, और नीचे कितना हो गया, तो सतु सतु उनचास दूनी अंठानवे, नाइन्टी एट, तो पंद्रह बटे अंठानवे इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। ठीक है, चलो आओ नेक्स्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं, कुछ है क्या। चलो basic बिल्कुल देखो, ये सिर्फ basic समझाने के लिए क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा हाइपर होने की जरूरत नहीं, कितना आसान क्वेश्चन है कि मतलब इस तरह के वैल्यू में डायरेक्टली हम देखो ratio जो क्या होता है, कुछ बच्चे क्या करते हैं यहाँ पर ratio में, यहाँ पर ए की ratio सी, ए का जो अनुपात है वो छः बता देते हैं, छः है, और बी का जो अनुपात है वो सात है बता देते हैं, जो गलत है। तो इसलिए ये थोड़ा समझाने के लिए क्या लिया गया है, क्वेश्चन को लिया गया है। क्या होता है, कुछ नहीं करना आपको, यहाँ पर बना सकते हो ना सिक्स ए बराबर में सेवन बी, तो यहाँ पर ए के बटे में बी को ले आओ, तो ए के बटे में बी आ गया, यहाँ सेवन है, ये सिक्स इसके बटे में आ जाएगा, तो बन गया वही, तो इसका आंसर आ जाएगा सेवन इस टू सिक्स, इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। ठीक है, या आप डायरेक्टली भी देखकर कहोगे ए के सामने जो वैल्यू होती है वो ए का ratio होता है और बी के सामने जो वैल्यू होती है वो बी का ratio होता है। यानी ए का ratio कितना आ गया, सात हो गया, और यहाँ पर बी के सामने क्या है, छः है ना, तो बी का ratio कितना, छः हो गया। तो ये आप डायरेक्टली देखकर बता सकते हो। चलो नेक्स्ट देखते हैं, three A two B four C. अब ये तीन आ गया, तीन वाले में थोड़ा सा लफड़ा हो जाता है। तीन वाले में कैसे लफड़ा हो जाता है, एक तरीका तो ये है कि पहले आप यहाँ पे इन दोनों का कंपैरिजन करो, यहाँ से ए ratio बी निकालो, फिर यहाँ बी ratio सी निकालो, फिर ए बी सी निकालो, तो आपका आंसर आएगा। बट एक तरीका जो मैं बता रहा हूँ उस पर थोड़ा सा ध्यान दो, आप डायरेक्टली आंसर बता सकते हो। कैसे, यहाँ पर जो वैल्यूज है थ्री टू फोर, इनका क्या करो आप एलसीएम ले लो। क्या ले लो, एलसीएम। तो एलसीएम कितना हो जाएगा, तीन दो और चार का एलसीएम बारह होगा। जो जो भी एलसीएम है, एलसीएम से सबको क्या करो आप डिवाइड कर दो, यानी बारह से सबको डिवाइड कर दो, एलसीएम से सबको डिवाइड कर दो।
काट लो, तीन चौक बारह यानी चार, दो छिक बारह यानी छः और चार तिया बारह यानी तीन। तो इस क्वेश्चन का जो ratio हो गया A ratio B ratio C, वो चार छः तीन इसका आंसर हो गया। क्या करा, क्या करना है, एलसीएम लेकर डिवाइड कर देना बस, अदरवाइज इससे क्विक तरीका और कुछ हो ही नहीं सकता। ठीक है, आइए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर फ्रैक्शन में आ गया, यानी ए ratio बी आपको क्या दे दिया, एक बटा दो अनुपात एक बटा तीन, और आपसे पूछा है कि ए ratio बी क्या होगा। कुछ नहीं, सीधा क्रॉस मल्टीप्लाई और आंसर आ जाएगा। तो तीन ऊपर जाएगा तो तीन इधर हो जाएगा, अनुपात दो इधर जाएगा तो दो हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा थ्री इस टू टू, इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। ठीक है, डायरेक्टली क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ए ratio बी मिल जाएगा आपको। आओ नेक्स्ट देखते हैं। लेकिन जब तीन वैल्यूज आ जाए, चार वैल्यूज आ जाए, तब थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है क्रॉस मल्टीप्लाई करने में भी। तो क्या करते हैं, यहाँ पर आपको क्या दे रखा है, ए बी सी का अनुपात दे रखा है एक बटे दो, एक बटे तीन, एक बटे चार। अब आपको क्या बनाना है, ए बी सी बनाना है। या तो फिर वही तरीका आपके पास ए बी सी बनाओ, फिर सॉरी इनको पहले क्या करो यहाँ पर कि पहले इसकी गुणा इससे करो, फिर इसकी गुणा इससे करो, फिर जो है इनको आपस में मर्ज करके बताओ, या फिर एक तरीका कौन सा है आपके पास वो जरा समझना क्या है। पिछले क्वेश्चन में जब ऊपर की वैल्यूज थी तो हमने क्या किया था, एलसीएम लेके डिवाइड किया था। लेकिन जब ratio फ्रैक्शन में हो उस केस में क्या करना है, लेना तो एलसीएम है ही हमें इन तीनों का, क्या लेना है, एलसीएम तो लेना है, लेकिन अब की बार गुणा नहीं करना, सॉरी डिवाइड नहीं करना, गुणा करना है। पिछले क्वेश्चन में हमने क्या किया था, डिवाइड किया था। माफ़ी चाहता हूं अगर मैंने मल्टीप्लाई बोला हो, डिवाइड करेंगे, क्या करेंगे, सॉरी उसमें डिवाइड करेंगे और इसमें क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे हम। एलसीएम यानी यहाँ पर इनका एलसीएम कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे बारह, तो बारह से सबको मल्टीप्लाई कर दो, इसको भी बारह से मल्टीप्लाई कर दो, इसको भी बारह से मल्टीप्लाई कर दो, इसको भी बारह से मल्टीप्लाई कर दो। तो ये दो छिक बारह यानी छः, तीन चौक बारह यानी चार, और यहाँ चार तिया बारह यानी तीन, यानी यानी तीन आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा ए बी सी, वो कितना हो जाएगा आपका, ए बी सी हो जाएगा चार छः चार तीन, छः चार तीन इस क्वेश्चन का आंसर कहलाएगा ए बी सी। ठीक है, तो ये आज की क्लास यहीं तक करेंगे हम। इस आज की क्लास में हमने basic जाना है कि ratio बेसिकली ratio होता क्या है, ratio के टाइप्स क्या होते हैं, ratio का यूज़ क्या होता है, ratio को सम अप कैसे करते हैं, और ratio जो फ्रैक्शन वाले ratio है उसको सिंपल ratio कैसे बनाया जाता है, तो आज हमने काफ़ी कुछ समझा है। आज की क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके नोट्स बनाकर आपको ज़रूर रखना है, क्योंकि जब भी आप, आ, मॉक टेस्ट यूज़ करते हो, mock test, आ, sorry, mock test आप लगाते हो तो उनमें क्वेश्चंस आते हैं, तो ये छोटी-मोटी चीज़ें ध्यान से उतर जाती है। तो उस केस में आप नोट्स को देखोगे तो आपको सब चीज़ जो है याद आ जाएगी। तो आज की वीडियो हम यहीं तक रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो जो आपकी आएगी इसमें हम उसमें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करेंगे। ये नहीं सोचना कि जो है इसकी basic करके ही हम छोड़ देंगे, नहीं, बेसिकली basic से लेके एडवांस तक जाएंगे। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे सिक्के वाले क्वेश्चंस हो या आपके बैट्समैन, बॉलर, जिस तरह के भी क्वेश्चंस बनते हैं, आ, हम उन सबको हम इसमें हम करेंगे, ठीक है। आ, जो भी चीज़ों का बंटवारा हो गया, ज़मीन का बंटवारा हो गया, पैसों का बंटवारा हो गया, कई तरह के क्वेश्चन बनते हैं इसमें। तो या बैट्समैन के, अ, स्कोर का ratio हो गया, या किसी कई तरह के क्वेश्चन जो बनते हैं, हम सारे इस वीडियो में हम कवर अप करेंगे। बस जो आपको क्या करना है कि वीडियो जो नेक्स्ट वीडियो है, अ, उसका वेट करना है। एक दो दिन में वो भी अपलोड कर दूंगा, कल या फिर परसों में अपलोड कर दूंगा। और उसमें जितने भी क्वेश्चंस करवाएं उनको एक सीक्वेंसली, मतलब आपको एक जो है क्रम में, अ, chapter wise, अ, sorry question wise जो है, नंबर वाइज जो है आपको नोट्स बनाने हैं, उनका समय समय पर रिविजन करना है। बस आपका एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चंस जो है, एग्जाम में काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, काफ़ी क्वेश्चंस आप इजीली सॉल्व कर पाओगे, ratio के जितने क्वेश्चंस मिलेंगे आप इजीली कर पाओगे, ठीक है। तो चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बस इतना आपको करना है कि अगर आप चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल, ताकि जो वीडियो जो आपकी यहाँ पर मैं अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन ईजिली पहुँच सके। बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे कि प्रेस, प्रेस करने से क्या होगा, सॉरी बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे क्या होगा कि आपका, अ, जो भी वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आप तक ईजिली पहुँच जाएगा, ठीक है। तो चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रहे, ख्याल रखें, अ, और सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।